नमस्कार फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की न्यू रिक्वायरमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की तरफ से वॉचमैन की पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। भारतीय खाद्य निगम यानी एफएसआई ने डिपो और कार्यालयों में वॉचमैन के 860 पदों पर वैकेंसी निकाली है। फ्रेंड्स, आप देश के किसी भी राज्य से संबंधित हैं, आप इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। जो कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं उन्हें हम बता देते हैं कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 10 नवंबर तक रहने वाली है। मेल और फीमेल दोनों इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वॉचमैन की इन पदों के लिए आपको सैलरी भी बहुत अच्छी मिलने वाली है। जो कैंडिडेट वॉचमैन के पदों पर चुने जाएंगे उन्हें प्रति माह तेईस हज़ार तीन सौ रुपये से चौंसठ हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। फ्रेंड्स, आगे हम इस वीडियो में पूरी डिटेल से इस नोटिफिकेशन के बारे में बताने वाले हैं, परंतु इससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें तथा साथ ही बेल के आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले।
फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की तरफ से एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन रिलीज की गई है। भारतीय खाद्य निगम यानी एफएसआई उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के तहत खाद्य निगम अधिनियम उन्नीस सौ चौंसठ अधिनियम संख्या सैंतीस उन्नीस सौ चौंसठ के तहत स्थापित किया गया है, जो खाद्यान्न आपूर्ति से संबंधित सार्वजनिक क्षेत्र के सबसे बड़े उपक्रमों में से एक है। चेन प्रबंधन और पूरे पंजाब राज्य में फैले अपने डिपो और कार्यालयों में चौकीदार के पद के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित करता है। आवेदन करने की प्रारंभिक तारीख ग्यारह दस दो हज़ार इक्कीस है।
तो फ्रेंड्स, भर्ती से जुड़ी जरूरी जानकारी के बारे में हम आपको बता देते हैं। इसमें वॉचमैन के टोटल 860 पदों पर भर्ती की जाएगी, जिसमें एससी के दो सौ उनचास, ओबीसी के एक सौ अस्सी, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के छियासी और जनरल के तीन सौ पैंतालीस कैंडिडेटों की नियुक्ति की जाएगी। वही कौन-कौन इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकता है तो आपको हम बता देते हैं। जिन कैंडिडेटों ने किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से आठवीं या दसवीं की कक्षा पास की है वह इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं आपकी सैलरी के बारे में। तो जो उम्मीदवार वॉचमैन के पदों पर चुने जाएंगे उन्हें प्रति माह तेईस हज़ार तीन सौ रुपये से चौंसठ हज़ार की सैलरी दी जाएगी। वहीं बात करें आपकी आयु सीमा के बारे में तो आपकी मिनिमम आयु 18 वर्ष और मैक्सिमम आपकी आयु 25 वर्ष के बीच होनी चाहिए। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को जमा कराने की प्रारंभिक तिथि ग्यारह दस दो हज़ार इक्कीस से दस बजे से शुरू हो चुकी है। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें, आवेदन fees general, OBC, economic weaker section category के कैंडिडेट से ढाई सौ रुपये, जबकि एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी महिला वर्ग के उम्मीदवारों से इसके लिए कोई फीस नहीं देनी होगी। वहीं SBI internet banking, debit card, credit card के माध्यम से एप्लीकेशन फ़ीस को जमा कराने की अंतिम तारीख दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक रहने वाली है।
ई चलान द्वारा आवेदन शुल्क का भुगतान करने की अंतिम तिथि दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक है। एसबीआई की शाखाओं में ई चलान के माध्यम से नकद भुगतान करने की अंतिम तिथि दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक रहने वाली है। ऑनलाइन एप्लीकेशन को करने की लास्ट डेट दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक है। वेबसाइट पर एडमिट कार्ड की उपलब्धता एग्जामिनेशन डेट के पंद्रह दिनों के पहले अनाउंसमेंट कर दी जाएगी। रिटन टेस्ट की तिथि वेब पोर्टल पर अनाउंस कर दी जाएगी।
फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। रिटन टेस्ट का जो पैटर्न है जनरल कैंडिडेट के लिए, रिटन एग्जामिनेशन पेपर की जो ड्यूरेशन है वो नब्बे मिनट की होगी। रिटन टेस्ट में general knowledge, current affair, reasoning, English language और न्यूमेरिकल एबिलिटी से 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन शामिल होंगे। रिटन टेस्ट का pattern ex contractual security guard के लिए रिटन एग्जामिनेशन की ड्यूरेशन नब्बे मिनट की होगी। रिटन टेस्ट में 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन शामिल होंगे। बेसिक अर्थमेटिक्स में कैंडिडेट की क्षमता का परीक्षण करने के लिए और बुनियादी संख्यात्मक कौशल जैसे जोड़, घटाव, गुना, भाग इत्यादि और जनरल नॉलेज के क्वेश्चन शामिल होंगे। फिजिकली इंड्योरेंस टेस्ट का पैटर्न केवल क्वालिफाइंग पर्पज़ के लिए होगा। फिजिकली इंड्योरेंस टेस्ट में सबसे पहले रनिंग होगी, उसके बाद लॉन्ग जंप और फिर हाई जंप शामिल होंगे। सबसे पहले रनिंग में मेल कैंडिडेट के लिए 1000 मीटर की दौड़ शामिल होगी, जबकि फीमेल कैंडिडेट के लिए 800 मीटर की रनिंग रहेगी। पर एज के हिसाब से इसमें मिनट में पैरामीटर भी सेट कर रखे हैं। वहीं लॉन्ग जंप के लिए इसमें केवल तीन अटैम्प्ट रखे हैं, इसके बाद आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। एज वाइज ब्रेकअप भी किया गया है। मीटर में उन्होंने डिस्टेंस सेट कर रखे हैं, जो मेल कैंडिडेट के लिए अलग और फीमेल कैंडिडेट के लिए अलग होगा। और हाई जंप में भी उन्होंने क्वालिफाइंग के लिए तीन ही अटैम्प्ट रखे हैं, उसके बाद आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया।